हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। Welcome to my YouTube channel Tech&Programming. तो जैसा कि अभी कई सारे स्टूडेंट का मैसेज आ रहा था मेरे पास कि सर CO का मतलब क्या होता है, कि जो क्वेश्चन पेपर आता है उसमें मार्क्स के बगल में साइड में CO लिखा रहता है, उसमें वन टू थ्री फोर ऐसे नंबरिंग लिखी रहती है। तो मैं अभी बता रहा हूँ आप लोगों को CO का मतलब क्या होता है। जैसे यहाँ पे अभी आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे लिखा है CO और यहाँ पे फाइव लिखा है, थ्री लिखा है, यहाँ पे थ्री है, फाइव है, वन है, वन है। तो CO का मतलब होता है कोर्स आउटकम या फिर चैप्टर आउटकम, कि ये जो क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन है किस चैप्टर से आया है। जैसे पहला क्वेश्चन है ए नंबर वाला, तो ये आपका फिफ्थ यूनिट से आया है, मतलब पांचवें चैप्टर से। दूसरा है तीसरे चैप्टर से आया है, तीसरा है आपका तीसरे चैप्टर से आया। तो CO दिया रहता है इसलिए कि आपको आंसर लिखने में आसानी हो, आपको पता चले कि ये जो क्वेश्चन है कौन सी यूनिट से पूछा जा रहा है। ठीक है, ओके, थैंक यू।